हेलो मेरे एग्जाम वॉरियर्स, मैं Deepa Verma Abhipsa education for excellence की इस ई लर्निंग क्लासेस में आप सभी का स्वागत करते हैं। जैसे कि हम अपने एग्जाम सीरीज मिशन 2023 में हैं, जिसमें हम क्या कर रहे हैं, कक्षा 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी। तो बच्चे ये आपका बहुत क्रूशियल समय है ना, लेकिन इसको क्या करना है, एकदम हैप्पीली निकालना है, आपको एकदम बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं लेना है। क्या करना है, आपको बहुत मज़े से तैयारी करनी है, है ना। जितने आपके चैप्टर है, जैसे कक्षा 10वीं में आप है तो क्या गणित पढ़ना है आपको, सामाजिक विज्ञान, विज्ञान, english, हिंदी, संस्कृत, ये सब पढ़ने। लेकिन अगर आप इसको सेगमेंट वाइज करते जाए और एक घंटे में कितना पढ़ना है आपको, ये चैप्टर कितने दिनों में कंप्लीट करना है, ये सब आप अगर चीज़ें करते जाएंगे तो आपकी Preparation देखोगे 10 दिन में पूरी हो जाएगी, है ना। और ये जब अगर आप हो, हो अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल से जुड़े हैं और लगातार हमसे पढ़ाई कर रहे हैं, तो ये जो छोटे छोटे चैप्टर सब बना रहे हैं, है ना, तो इससे क्या होगा, आपके जो पूरे पूरे लगता है आपको 20-25 पेज का एक चैप्टर पढ़ना है, पूरे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, तो उतना नहीं है। आपको हम इतने स्मार्ट तरीके से पढ़ा रहे हैं कि आपको हम इतना चीज़ें बता देते कि भाई इस चैप्टर से इतना ही पढ़ना है। तो अगर बच्चे आप इसको क्वेश्चन को समझ कर अपने शब्दों में अच्छे से आंसर लिख के अगर प्रैक्टिस करेंगे तो ये बहुत जल्दी आपके चैप्टर्स कंप्लीट हो जाएंगे, है ना। तो ये जो क्या होता है, आप जो कक्षा 10वीं में है, ये आपके लाइफ का सबसे ज़्यादा टर्निंग पॉइंट होता है ना। आप अभी तक क्या कर रहे हैं, शुरू से लेके वो सभी सब्जेक्ट्स को इक्वली पढ़ते आ रहे हैं, लेकिन यहाँ से क्या होगा, आपका दोस्त हो सकता है maths ले रहा है, आप बायो ले रहे हैं, कोई कॉमर्स लेगा, तो ये क्या है, आपकी लाइफ का टर्निंग पॉइंट है। यहाँ से आप क्या करेंगे, अपने लाइफ के लिए आगे बढ़ेंगे, है ना। तो ये पहला कदम है आपके करियर का। और करियर क्या होता है, करियर से आप क्या समझते हैं, ये पहले बताइए। करियर क्या सोचते हैं कि आप लोग जो सोचते हैं कि भाई जो मैं काम का आगे जो काम करूंगा वो करियर है, है ना। करियर नहीं हो, वो नहीं होता। करियर क्या होता है, आजीविका। आजीविका बोल कहने का मतलब है जिससे आपके आय का साधन होगा, जिससे आपके परिवार का भरण पोषण होगा, जिसमें आप जीवन भर काम करेंगे, है ना। तो क्या ये रेंडमली आप चूज कर लेंगे अपने करियर के लिए कि भाई चलो सब maths ले रहे हैं तो मैं maths ले लेते हूँ, या अभी चलो maths लेते हैं बाद में देख लेंगे क्या होता है, तो बिल्कुल नहीं करना है ऐसे बच्चे, है ना। आपको पहले अपने करियर को देखना है, आपको अपने इंटरेस्ट, पर्सनालिटी, आप क्या हैं, इन सब चीज़ों को जब आप देख के अपने करियर को प्लानिंग करोगे ना अगले साल के लिए, तो बहुत अच्छी जगह पहुंचोगे। आपको आज जो करियर देखोगे 10वीं के बाद, तो आपको ये सोचना है कि मैं अपने 3 साल बाद कहाँ रहूँगा और 5 साल बाद और 10 साल बाद, और मेरी लाइफ का गोल क्या होगा। और जब आप उस गोल की ओर देखेंगे तब समझ पाएंगे अच्छा मुझे ये करना है, ये करना है, ये करना है, तो उसकी प्लानिंग आप आज से कर पाएंगे। और जब भी आप अपने करियर को चूज करें, है ना, तो क्या आपको हमेशा दो प्लान लेके चलने चाहिए, प्लान ए और प्लान बी। प्लान ए पे फुल फोकस है, लेकिन किसी कारणवश अगर आप वो नहीं बन पाए तो आपके पास प्लान बी होना चाहिए कि भाई अगर मुझे डॉक्टर बनना था, मैं डॉक्टर नहीं कर पाया, एमबीबीएस की पढ़ाई नहीं कर पाया, नीट क्लियर नहीं कर पाया, तो क्या करूँगा, मैं वेटनरी में जा सकता हूँ, बीएएमएस कर लूँ, है ना, कृषि वैज्ञानिक बनूं, है ना, ये नहीं तो मैं पूरा biology फील्ड को चेंज करके कुछ और कर सकता हूँ। मेरा इंटरेस्ट लॉ में हो सकता है या आर्टिस्टिक थिंग में हो सकता है। तो बच्चे आपको वो चीज़ें अपने लिए पहले जानना पड़ेगा। जब आप खुद अपने आप को जानोगे ना, तब अपने माँ बाप को कह सकते हो कि मुझे ये बनना है, है ना, तब आपके माँ बाप आपको सपोर्ट करेंगे। अगर आप अपने करियर के लिए ही आप खुद क्या करेंगे, अपने सीरियस नहीं होंगे तो फिर हमारे पेरेंट्स क्या करेंगे, है ना। तो अपने करियर के लिए आपको बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत है, ठीक है बच्चे। तो चलो हम आते हैं अपने क्लास में। हम क्या कर रहे हैं, कक्षा 10वीं और 12वीं की बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं, है ना, जिसमें हम क्या कर रहे हैं, पूरे एग्जाम सीरीज चला रहे हैं जो आपको हर चैप्टर वाइज और सब्जेक्ट वाइज मिलते जा रहे हैं। तो अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, सामाजिक विज्ञान, जिसमें हम अभी किसमें है, इकाई 4 में, जिसमें पहले हम कृषि को पढ़ चुके हैं और आज क्या पढ़ेंगे, मुद्रा एवं साख, ठीक है। और इस चैप्टर से बात करूँ बच्चे तो 1, 2 और 5 मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, जिसमें 1 मार्क्स के 3, 2 मार्क्स का एक क्वेश्चन और 5 मार्क्स का एक क्वेश्चन आएगा, जिसे आपको 100 शब्दों में लिखना होगा। तो ये जो 100 शब्दों में लिखे हुए आंसर है बच्चे 5 मार्क्स के, वो इस चैप्टर से आएंगे, ठीक है, मुद्रा एवं साख। तो जब आज हम इस चैप्टर को पढ़ेंगे तो उसमें क्या करेंगे, पूरे 5 मार्क्स के क्वेश्चन के अकॉर्डिंग पढ़ेंगे। मतलब आप उस, उस, आपको इसको एनालिसिस बेस कि ये चीज़ें अच्छा ऐसी होंगी तो इसके आंसर इस तरीके से लिखने होंगे। और जब आपको 100 शब्दों में 5 मार्क्स के ना बच्चे, तो आपको क्या करना है, जो आंसर है वो पॉइंट्स वाइज लिखने हैं, पूरे पैराग्राफ नहीं लिखना है, क्योंकि जो सामने वाला होता है, इन्विजिलेटर होता है, जो चेक करने वाला, वो आपको कहानी नहीं पढ़ने बैठा है, वो ये देखने बैठा है कि आपकी नॉलेज क्या है, आपकी नॉलेज को चेक करने बैठा है। तभी हम परीक्षा लेते हैं। परीक्षा का मतलब क्या है कि आप उस चीज़ों को कैसे समझते हैं, आपकी समझ कितनी है, है ना। तो ये जो समझ है वो क्या है, जब आप पेपर में लिखेंगे तो पेपर में आपको कहानियाँ नहीं गढ़नी है, आपको बहुत शॉर्ट फॉर्म में या जो दो दो तीन तीन लाइन में एक एक पॉइंट को क्या करना है, डिफाइन करना है, है ना। तो ऐसे आंसर लिखोगे तो बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे। आप क्या करो, ये आपका पेपर है, है ना, तो ऐसे ऐसे लिख दो। फिर यहाँ पे क्या करो, बक्से में उसको थोड़े से एक डिज़ाइन, मतलब कुछ बक्से में कुछ को बता दो, इसका ये होता है, ये होता है, ये या की पॉइंट्स बता दो। तो ऐसे में ना क्या आपको 5 मार्क्स बहुत अच्छे से मिलेंगे। पता चला आप क्या कर रहे हो, पूरा लाइन से ऐसे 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 10-20 लाइन लिख दिए, सामने वाला क्या पढ़ेगा, उसको उतनी ज़रूरत ही नहीं है, वो सिर्फ देख रहा है कि आप कितनी अच्छे से चीज़ों को बता पाते हो। तो आप लिखो ना भाई 10 लाइन में 2 लाइन इसके लिए, 2 लाइन इसके लिए, 2 लाइन इसके लिए। अगर आपको पूछा साख क्या है तो साख के बारे में बताओ, फिर संस्थागत साख, गैर संस्थागत साख बताओ, है ना। यहाँ पे ऐसे बता दो भाई ये गैर संस्थागत साख है, ये साख संस्थागत साख है, ये साख हो गया, ये इसको डब्बे में डाल दो। ऐसा लिखोगे तो मार्क्स बहुत अच्छे मिलेंगे और आपको ऐसी ही तैयारी करनी है ना, रटे फिटे आंसर नहीं, आपको खुद के अच्छे आंसर्स बनाने हैं ना। तो उसी के लिए मैं आपको गाइड करते चलूँगी। चलो हम अपने चैप्टर पे आ जाते हैं। हमारा चैप्टर क्या है, मुद्रा एवं साख, ठीक है, जो कक्षा 10वीं के सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत अर्थशास्त्र के आपके सेकंड चैप्टर है, ठीक है। हम पहला चैप्टर विकास की समझ इकाई 1 में कर चुके हैं, ये अर्थशास्त्र का दूसरा चैप्टर है जो इकाई 4 के अंतर्गत आता है, ठीक है। चलो हम अब क्वेश्चन अपने चैप्टर पे आते हैं।
ये क्या है? Mind map. Mind map का मतलब मैं क्या बताती हूँ कि ये उस चीज़ों को इंटरकनेक्टेड करता है, है ना। जैसे आपको अगर साख पूछा जाए तो साख अचानक से आपको हो सकता है आपने पढ़ा नहीं, तो आपको ये समझ आ, इतनी चीज़ें याद रहेंगी ना कि अच्छा मैं तो मुद्रा वाली मुद्रा एवं साख में पढ़ा था, है ना। मुद्रा एवं साख है मतलब मुद्रा का निर्गमन, मुद्रा है, पैसे हैं, पैसे का लेन देन है, तो पैसे की कमी होगी तो साख मतलब ऋण लेना, ऋण लेने के लिए तो भाई मुझे किसी को कुछ गरीबी देना पड़ेगा, मुझे बताना पड़ेगा कितने समय में। ये सब चीज़ें याद करोगे तो पूरा चैप्टर एक बार में क्लियर भाई, ठीक है। और जब उसको प्रैक्टिकल नॉलेज के साथ करोगे, अगर कभी बैंक गए होगे तो पता होगा अच्छा बैंक में पैसे लेते हैं, ले, दे, हम लेते हैं, चेक जमा करते हैं, है ना। तो ये सब चीज़ें करोगे प्रैक्टिकल नॉलेज के साथ तो आंसर बहुत अच्छा लिखोगे। फिर आपको कोई बुक की जरूरत नहीं पड़ेगी गाइड वगैरह की, आपसे बुक से क्या करोगे, अपने जो टेक्स्ट बुक है उसे पढ़ोगे और क्या करोगे, अच्छे आंसर फ्रेम करोगे, ठीक है। तो ये क्या है, पहला क्या है, मुद्रा का बदलता स्वरूप। क्या है भाई मुद्रा का बदलता स्वरूप, कि प्राचीन काल में मुद्रा कैसी थी, विनिमय का माध्यम क्या था, उसके बाद आधुनिक समय में कैसे आए। तो क्या जो अभी रुपए यूज कर रहे हैं हम सदियों से वही कर रहे थे, हमारे बाबू पूर्वज भी वो हमारे प्राचीन काल में भी वही यूज कर रहे थे क्या? नहीं। क्या था उसमें पहले धातुओं का प्रयोग हुआ, फिर सिक्के आए, फिर हुड्डी आई, फिर क्या हुआ हमारे जो वर्तमान नोट है सौ रुपये के, पाँच सौ रुपये के, दो हज़ार के सिक्के, हाँ वो प्रचलन में आए, ठीक है। मुद्रा का निर्गमन, अरे भाई जब पैसे हैं तो उसको कहीं ना कहीं से बाजार में आता होगा, तो उसको कौन लाता है? RBI, reserve bank of India. ये क्या है, केंद्र सरकार की एक वित्तीय संस्था है जिसको संचालित कर कौन करता है? आरबीआई, जो नोटों को छापती है, नोटों को बैंकों को देती है, बैंकों के द्वारा क्या होता है, ये बाजार में विनिमय के लिए आते हैं, है ना। तो आपको ये सब चीज़ें याद करोगे तो आंसर लिखने में बहुत आसानी होगी बच्चे, ठीक है। फिर बैंकों के कार्य, जब हमें बाजार में वित्तीय चीज़ों के लिए पैसे चाहिए, हमें आदान प्रदान के लिए पैसे चाहिए, है ना, तो हम कहाँ से लेंगे भाई? बैंक से लेंगे। अगर किसी बाजू वाले से भी लें तो बाजू वाला भी कहाँ से लाएगा, वो कहीं ना कहीं बैंक से लाएगा। तो बैंकों का कार्य देखेंगे कि बैंकों के रेगुलेशन से कैसे पैसे हम तक पहुँचते हैं। साख, भाई मेरे पास पाँच सौ रुपये है या चलो मेरे पास दस हज़ार है कोई काम शुरू करने के लिए, लेकिन मुझे ज़रूरत है ना एक लाख रुपए की, तो मैं कहाँ से लूँगी भाई? मैं कहीं ना कहीं से ऋण लूँगी, तो वही होती है साख। ऋण की शर्तें, तो मुझे कौन कौन से शर्तों के अकॉर्डिंग मुझे ऋण मिलेगा, और ये सभी कार्य क्या हो रहे हैं मुद्रा का, है ना। तो इन सबको रेगुलेशन कौन करेगा? भारतीय रिजर्व बैंक, आरबीआई। अच्छा बच्चे देखना, आपको जब आरबीआई के कार्य पूछेंगे ना, है ना, आरबीआई के कार्य आता है तो आपको सिंपल सा ये आंसर यहाँ पे देखो क्या बनेगा, आधुनिक मुद्रा का प्रचलन करना, मुद्रा का निर्गमन करना, बैंकों के कार्यों को निर्गमन करना, ऋण के संबंधित सुविधाओं को प्रदान करना, ऋण के लिए नियम शर्तें बनाना, तो ये सब क्या हो गए आरबीआई के कार्य। ये लो यहीं पे हो गया पांच मार्क्स से क्वेश्चन तैयार, दो दो लाइन लिख दो इसके बारे में। और क्या चाहिए, बैंक आरबीआई क्या है, केंद्रीय सरकार की वित्तीय संस्था है, इसको संचालित कौन करता है, केंद्र सरकार के द्वारा संचालित होता है, नोटों का निर्गमन करता है, नोटों के वित्तीय चीज़ों के लिए नियम बनाता है, साख के लिए ऋण की शर्तें नियमित करता है। तो यही तो हो गया आरबीआई के कार्य। पूरा चैप्टर का जो भी सारांश होगा वही क्या है, आरबीआई के कार्य हो गए। पांच मार्क्स से क्वेश्चन तैयार है ना। तो ऐसी चीज़ों को पढ़ोगे तो बहुत आसान होगा बच्चे पढ़ना, ठीक है। चलो आगे क्वेश्चन देखते हैं।
मुद्रा के प्राचीन एवं आधुनिक स्वरूप पर एक टिप्पणी लिखिए, ठीक है। ये जो पहला हमारा टॉपिक है उसी से हम क्वेश्चन समझ रहे हैं, ठीक है। सिक्कों के प्रचलन के पहले व्यापार कैसे होता था? कैसे होता था भाई, है ना, धातुओं से होता था। मुद्रा के लिए मापन का आधार होना क्यों जरूरी है? कि अगर आप मुद्रा को कर रहे हो तो दस रुपए का आधार क्या होगा, है ना, तो उसके लिए मुद्रा के लिए मापन का आधार क्या होना चाहिए। सभी क्वेश्चन जब आप मुद्रा को पढ़ेंगे तो आपको चीजें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो चलो मुद्रा को पढ़ते हैं। क्या है भाई, मुद्रा एक ऐसी वस्तु है जिसके माध्यम से हम लेन देन का व्यवहार करते हैं। सिंपल सी बात है भाई, मुझे एक चिप्स का पैकेट चाहिए तो मैं पाँच रुपए दूंगी दुकान को वाले को, और दुकान वाले से पाँच रुपए का लेस ले लूंगी, हो गया। तो यही तो क्या है लेन देन। मैंने पाँच रुपए दिए, मैंने एक चिप्स का पैकेट लिया। दूसरा, यह विनिमय का सबसे सरल माध्यम है, है ना। अब भाई मैं, आप क्या कर रहे हो, गाँव से आए, बोल रहे हो दो बोरी क्या लाए ले आए, मुर्रा ले आए। अब आप बोल रहे हो दुकान में जाके शहर वाले को कि मैं एक बोरी, एक झोला मुर्रा दे रहा हूँ, आप मुझे आलू दे दो, मिर्ची दे दो, या मुझे ये दो, दो जोड़ी कपड़े दे दो। तो भाई उसके मुर्रे का क्या यूज़ करेगा भाई? तो क्या है, जब आपको कोई चीज़ें लेनी है तो उसका सरल माध्यम क्या हो सकता है, मुद्रा हो सकता है। इसलिए क्या है, जो विनिमय का सबसे आधार सरल माध्यम क्या होगा, मुद्रा होगा, ठीक है। तो मुद्रा समझ गए, मुद्रा क्या है, एक ऐसी वस्तु है जिसके माध्यम से हम लेन देन का व्यवहार करते हैं, और विनिमय वस्तु के लिए क्या होती है, सबसे सरल माध्यम है, ठीक है। तो ये है मुद्रा, ठीक है। अब चलो वस्तु विनिमय प्रणाली, ये क्या था, सबसे प्राचीन काल में, है ना। प्राचीन काल में अगर बात करें, प्राचीन काल में कैसे होती थी मुद्रा का प्रचलन भाई, पहले वस्तु विनिमय माध्यम हुआ, फिर धातुओं के प्रयोग होने लगे, फिर सिक्कों का चलन हुआ, फिर हुड्डी का प्रयोग। हुड्डी इट मीन्स क्या था भाई, एक पत्र में कोई लिख के दे देता था कि मैं धारक को इतना रुपए पे करने का वचन देता हूँ, फिर वो क्या करता था, उतने रुपए उसको दे देते थे, फिर वो हुड्डी को लेकर दूसरे जगह जाके उतने रुपए ले लेता था, ठीक है। तो चलो पहला क्या था, वस्तु विनिमय माध्यम, मतलब जैसे इसके पास जूते हैं, इसके पास गेहूं है और इसके पास मटके हैं। इसको जूते चाहिए, ये इसको जूता दे सकता है, बट ये बोलता है कि मुझे जूते की ज़रूरत नहीं है, मुझे कपड़े चाहिए। अब ये बोलता है कि मुझे जूते की आवश्यकता है लेकिन मेरे पास कपड़े नहीं है। मतलब समझ लीजिए आपको कपड़े चाहिए, है ना, और आप अपने दोस्त को बोल रहे हो कि मेरा नया शर्ट टी शर्ट ले ले, तो मुझे जूते दे दे, तो वो बोल रहा है मैं मेरे पास तो जूते ही नहीं है भाई, मैं तेरे को जूते कैसे दूँ। तो यही है आपकी जो आवश्यक क्या चीज़ें हैं पर सामने वाले के पास नहीं है। तो यही क्या था, वस्तु विनिमय प्रणाली में बहुत प्रॉब्लम होती थी। तो उसके बाद क्या आया भाई, धातुओं के प्रयोग होने लगे। मतलब एक हर राज्य क्या करता था, कुछ धातु के एक डिफाइन कर देता था एक, कि आपको ये धातु के हिसाब से आप क्या कर सकते हैं, कोई भी चीज़ें खरीद बेच सकते हो, ठीक है। तो वही क्या हुआ था, विनिमय का माध्यम हो चला था। लेकिन बाद में क्या आया, फिर सिक्के का चलन शुरू हुआ, फिर हुड्डी का प्रयोग। तो अगर आप इसको दो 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 लाइन में लिखोगे तो आपको क्या हो जाएगा, ये प्राचीन मुद्रा का प्रश्न समझ आ गया, ठीक है। उसके बाद आप क्या हो गया, आधुनिक समय में मुद्रा, ठीक है। तो आधुनिक समय में मुद्रा क्या है, हम पेपर करेंसी का उपयोग करते हैं, जिसमें क्या ये किसके द्वारा जारी की जाती है, आरबीआई के द्वारा जारी की जाती है, ठीक है।
रुपये और पैसों का उपयोग करते हैं, इसके पीछे सर्व स्वीकार्यता की बात है, यह वैधानिक होती है, इसलिए हम लेन देन में भी इसे कोई ऐसा नहीं बोल सकता कि मैं नहीं ले सकता, है ना। ये क्या है, स्वर स्वीकार्य। आपके पूरे भारत में अगर कहीं भी आप सौ रुपये के नोट लेके जाते हो तो कोई ये नहीं बोल सकता कि मैं ये नोट नहीं लूँगा, क्योंकि ये गवर्नमेंट के द्वारा है, वैधानिक है, है ना। तो इसको हर कोई क्या कर सकता है, विनिमय प्रणाली के लिए यूज़ कर सकता है, ठीक है। वर्तमान युग में हम वित्तीय लेन देन के लिए नगद के साथ नगद रहित व्यवहार भी करते हैं। नगद रहित व्यवहार मतलब भाई क्या क्या आएगा, चेक आ जाएंगे, है ना, क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, हम क्या कर सकते हैं, वित्त डेबिट कार्ड स्वाइप करते हैं। आजकल तो और नया फॉर्म आ गया, क्या आ गया भाई, जी पे, फोन पे, पेटीएम, पेटीएम करो, है ना। तो ये सब क्या है, आपको ज़रूरी थोड़ी आप पैसे लेके जेब में घूमो, मोबाइल लेके घूमते हो ना, आपकी पूरी दुनिया वही है, बस मोबाइल निकाला, स्कैनर से क्या कर दिए, पेमेंट कर दिए। तो ये क्या हुआ, आधुनिक विनिमय प्रणाली में मुद्रा का स्वरूप है, ठीक है। अगर पूछा जाए आधुनिक मुद्रा का स्वरूप, तो आपको ये तो लिखना है नोट है, उसके बाद डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, ये चेक के बारे में भी लिखना है। लेकिन अगर आपको आंसर बहुत अच्छा करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा, आधुनिक मुद्रा में क्या है, स्कैनर के थ्रू, फोन पे, पेटीएम के थ्रू हम ये करते हैं। तो आपको अगर दो लाइन में इसको भी लिख दो ना बच्चे, हंड्रेड परसेंट आपको आधे मार्क्स ज़्यादा मिलेंगे, है ना, क्योंकि आप प्रैक्टिकल नॉलेज और जो करंट की चीज़ें उसको बताते चल रहे हो, है ना। हम कुछ वस्तुओं और सेवाओं को खरीदने के लिए नगद रुपयों के अलावा चेक, डेबिट कार्ड इत्यादि का भी भुगतान कर सकते हैं। बिल्कुल, तो वही बोला, चेक, डेबिट कार्ड, इन सब के द्वारा के अलावा आपको क्या कुछ नए उदाहरण देना है कि आजकल हम आ, मोबाइल के द्वारा भुगतान कर सकते हैं, जिसमें स्कैनर के से के थ्रू हम पैसों का लेन देन कर सकते हैं। इंटरनेट के आने से ये सुविधा प्राप्त हुई है। तो आधुनिक मुद्रा का प्रणाली क्या हो गई है, अब मोबाइल आधारित हो गई है, इंटरनेट आधारित हो गई है। तो आप ये सब चीज़ों को जब डालोगे तो आपके आंसर बहुत अच्छे होंगे, ठीक है। तो प्राचीन मुद्रा का स्वरूप क्या था, वस्तु विनिमय प्रणाली, फिर धातुओं का प्रयोग, फिर सिक्कों का प्रयोग, फिर हुड्डी, फिर वर्तमान वर्तमान में आ गए कि हम कागज करेंसी पे आ गए हैं, जिसमें जो आरबीआई गंग करती है, वैधानिक होती है, जिसका वित्तीय लेन देन हम कोई मना नहीं कर सकता। वर्तमान में हम नगद के साथ नगद रहित डेबिट कार्ड, चेक का उपयोग करते हैं। इसके अलावा अगर वर्तमान स्थितियों में देखें तो हम मोबाइल आधारित पेमेंट भी करते हैं, मोबाइल आधारित विनिमय प्रणाली भी करते हैं, जिसमें हम अपने मोबाइल से जुड़े बैंक खातों से पैसों का आदान प्रदान कर सकते हैं। ये पूरे आंसर आप लिख दोगे ना, देख लेना मार्क्स पक्के हैं बच्चे, ठीक है। तो ये समझ आया क्वेश्चन। अगला क्या है, मुद्रा पैसे एवं बैंक खाते के विशिष्ट लक्षणों में हम पाते हैं कि ये सभी वित्तीय लेन देनों में स्वीकार्य होती है, अतः मुद्रा की साख इसकी सार्वभौमिक स्वीकार्यता से होती है, ये हमारे लेन देन को सरल बनाती है। तो मुद्रा का आधार क्या है भाई, मुद्रा का आधार होना क्यों जरूरी है, ताकि ये हर जगह आपको इक्वली रूप में स्वीकार कर सके और वैधानिक हो सके, इसलिए क्या है, मुद्रा का आपको आधार होना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक है। चलो आगे देखते हैं, बैंकों में ग्राहकों के पैसे किन किन खातों में जमा होते हैं, किस प्रकार के खाते में बैंक अधिक ब्याज देती है, है ना। मुद्रा है मतलब आपको पैसे की ज़रूरत है, है ना, तो पैसे आप कहाँ से मिलेंगे, फिर बैंक से मिलेंगे, तो बैंक में खाते भी होंगे जहाँ आप जमा करते होंगे, है ना। जैसे आप जाते हैं बैंक में जमा करते हैं, आपके स्कॉलरशिप्स आते होंगे, है ना, या आपको मिलते होंगे, तो कोई ना कोई आपका खाता होता होगा। तो जैसे हम आम सिंपल नागरिक हैं, है ना, हम क्या करते हैं, अपनी जो बचत होते हैं हमारे घर के लोग, है ना, वो क्या करते हैं, पैसों को जमा करते हैं थोड़ा थोड़ा, तो वो सब क्या होते हैं, बचत खाता क्या होते हैं भाई? बचत खाता, इसको क्या बोलते हैं? बचत खाता, सेविंग अकाउंट, है ना। तो क्या है सेविंग मतलब? सेविंग मतलब समझ लो जब हमारे पास, हमारे पापा के पास, मम्मी के पास अगर दस हज़ार रुपये आ रहे हैं तो उनका दो हज़ार बच रहा है, तो वो क्या करेंगे, उसको बचत खाते में जमा कर देंगे, है ना। तो बचत खातों में हम अपनी आय का कुछ हिस्सा जमा करते हैं, इसलिए इस खातों को क्या कहते हैं? बचत खाता। अब तो ये है जो सिंपल हम नागरिक हैं, है ना, हम हमारे पास जो पैसे बच जाते हैं उसको क्या करते हैं, हम बैंक में डिपॉजिट करते हैं। अब चालू खाता, जैसे कोई व्यापारी है उसके पास रोज पैसे आ रहे हैं, है ना, पाँच लाख दस लाख आया, अब उसको निकालना भी है, उसको देना भी है, तो क्या करेगी, उसके पास जमा नहीं है, उसको क्या है, वित्तीय लेन देन के लिए क्या चाहिए, एक बैंक अथॉरिटी चाहिए भाई कि मेरे अकाउंट में इतना पैसा आएगा उसको मैं ले लूँगा। अब भाई वो रोज कैश थोड़ी लेगा, कोई रायपुर में बैठा आदमी है उसको बस्तर पैसे भेजने हैं तो वो थोड़ी लेके जाएगा, वही बोलेगा मैं आपको अकाउंट ट्रांसफर कर रहा हूँ, फिर आप वहाँ से मेरा काम करवा दीजिए, है ना। तो इसके लिए क्या होता है, चालू खाता। चालू खाता क्या होता है, व्यवसायिक ग्राहक अपने रुपयों को रखते हैं जिनकी जरूरत उन्हें अक्सर पड़ती रहती है। इन खातों में वो प्रतिदिन पैसे जमा किए जाते हैं और निकाल भी जाते हैं, इसलिए इन खातों को चालू खाता कहते हैं। क्या कहते हैं? चालू खाता। तो ये व्यवसायिक व्यापारियों के द्वारा उपयोग की जाती है, इसमें रोज के लेन देन होते हैं जिसमें वो कभी पैसे डाल सकते हैं और कभी भी निकाल सकते हैं, ठीक है। बैंक यह वचन देती है कि मांगे जाने पर यह पैसे हमेशा उपलब्ध कराए जाएंगे, इसलिए इन्हें मांग जमा कहते हैं। ये दोनों में क्या है, आप बचत खाते के पैसे को कभी भी निकाल सकते हो, चालू खाता में तो कभी भी निकाल सकते हो। तो ये दोनों क्या होते हैं, मांग आधारित, कि आपको जब मांगना है, आपको जरूरत पड़ेगी आप बैंक से ये पैसे मांग सकते हो, इसलिए इन दोनों को क्या कहते हैं, मांग, मांग जमा, ठीक है, मांग खाता। लेकिन स्थायी जमा, इन्हें ग्राहक एक निश्चित समय के पूर्व नहीं निकाल सकते। बैंक अपने ग्राहकों को स्थायी जमा राशियों पर अधिक ब्याज देते हैं। क्यों भाई? जैसे सपोज लो आपने अपनी मम्मी के पास पैसे रखे है ना, आप बोलो कि मम्मी रोज एक रुपये दे, एक रुपये, एक रुपये दे, तो मम्मी क्या करेगी, चलो ठीक है दे देती हूँ, उसमें एक्स्ट्रा पैसे नहीं देगी। लेकिन आपने दस रुपये दिए है ना, और मम्मी को बोल रहे हो एक महीने बाद मांग रहे हो, तो मम्मी बोलेगी चल यार दो रुपये और डाल देता हूँ कि मेरे, मेरे को काम वाला काम आए इसे, तो मम्मी क्या करेगी, आपको दस रुपये की जगह बारह रुपये देगी। तो क्या हुआ, वो स्थायी जमा है, आपने उसको बार बार नहीं मांगा, मम्मी बोली एक महीना बाद दूँ मैं तोला, तो जब एक महीने बाद आपको मम्मी ने दिया तो क्या किया, उसमें दो रुपये एक्स्ट्रा कर दिए, तो वो क्या हुआ, उसमें आपको ब्याज एक्स्ट्रा मिला, ठीक है। अगर आप रोज ऐसे मम्मी से मांगोगे तो मम्मी एक ही रुपये देगी दस रुपये का, लेकिन आप अगर पूरे एक महीने बाद मांगोगे तो मम्मी वो दस रुपये का बारह रुपये करके देगी। तो यही क्या होता है, स्थायी जमा, ठीक है। तो आपको खाता समझ आ गया। अब समझते हैं बैंक के पांच कार्य। तो बताओ भाई अपने से बैंक के पांच कार्य क्या हो सकते हैं? वित्तीय लेन देन करना, ग्राहकों को ऋण देना, है ना, और क्या क्या हो सकते हैं। चलो पहले समझते हैं बैंक के कार्य। बैंक के दो प्रमुख कार्य हैं। पहला, लोगों के पास पैसे जमा करने के लिए खाते खोलना और लोगों की जरूरतों के लिए कर्ज या ऋण देना, ठीक है। सपोज ये इसने क्या किया, ये सब जमा करते हैं हमारे गांव वाले, है ना। इन लोग क्या किए, पैसा जमा किए किसके पास, बैंक के पास।
ठीक है, इन सबने सौ सौ रुपये जमा किए, दस लोग थे तो बैंक के पास क्या आ गए, हज़ार रुपये जमा हो गए, ठीक है। अब इसको इन लोग जमा किए हैं तो कुछ ना कुछ ब्याज तो देना पड़ेगा, सब दो परसेंट इन्होंने ब्याज करे, ठीक है, कि अगर सौ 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 रुपये जमा किए हैं तो ये एक सौ दो रुपये बैंक उसको बाद में वापस करेगी। अब अब बैंक के पास हज़ार रुपये तो पड़े हैं, तो बैंक इसको क्या करेगी, अब ये जो शंभू भैया है, शंभू और राजू भैया, इसको कोई काम करना है, खेती करना है, तो इसको पैसे चाहिए, तो ये क्या करेंगे, इनको बैंक क्या करेगी, इनको पाँच सौ रुपये और पाँच सौ रुपये का लोन दे देगी, ठीक है। अब ये लोन दी है पाँच सौ पाँच सौ रुपये, तो बैंक के दो परसेंट देना है, है ना, सबको एक सौ दो रुपये एक सौ दो रुपये देगी, क्या होगा, हज़ार रुपये से ज़्यादा और भी पे करना पड़ेगा, है ना। तो क्या हुआ, कितना पड़ेगा भाई, हज़ार रुपये तो सबको दी वापस करेगी, और इन लोगों ने सौ सौ रुपये दस लोगों ने किए तो कितना, दो परसेंट क्या हुआ सौ का, दो दो रुपये, और कितने लोग हैं, दस लोग, तो बैंक को बीस रुपये इसको एक्स्ट्रा देना होगा, है ना। लेकिन अब वो बैंक बीस रुपये एक्स्ट्रा कहाँ से लाएगी भाई, इनसे लाएगी। अब क्या करेगी, इन पे दस दस प्रतिशत लेगी कि मैं आपको पाँच सौ रुपये दे रही तो आप मुझे दस रुपये देना, पाँच सौ रुपये दस रुपये, तो इन लोग कितना दस परसेंट कितना देंगे भाई, पाँच का पचास पचास रुपये, ठीक है, पचास पचास रुपये दिए। अब बैंक इन लोगों को बीस रुपये दे देगी। अब बैंक के पास कितना बचा, अस्सी रुपए। तो ये अस्सी रुपए किस क्या हुई, बैंक की कमाई हुई। क्या हुई, बैंक की कमाई हुई, ठीक है। तो ये इसी तरह से क्या होती है, बैंक का बैंक भी चल संचालित हुई तो बैंक भी अपने क्या होगी, अपने का जो कर्मचारी उनको भी पेमेंट करेगी, है ना, अपने लिए पैसे लाएगी। तो ये सब कैसे करती है, जो पैसे आते हैं उसको रखती है और उस पैसे को फिर किसी को ब्याज में देती है, ऋण में देती है। तो उससे जो ब्याज कमाती है बैंक, वही क्या होती है, बैंक की कमाई होती है, बैंक के आय का साधन होती है, ठीक है। तो बैंक का कार्य क्या हुआ, जो बैंक में जमा करने आए हैं उनके लिए खाते खोलना, और जो बैंक के पास जमा राशि है उसको जरूरतमंदों को ऋण देना, तो यही बैंक के कार्य हुए, ठीक है। तो पांच कार्य हुआ कि बोला जाए तो ऋण प्रदान करना, विभिन्न खातों के माध्यम से लोगों की जमा राशि स्वीकार कर उनकी आवश्यकताओं के अनुरूप धन की व्यवस्था करना। आपने जमा तो कर दिया सौ रुपये, अब उसने उसको क्या कर दिया, लोन दे दिया। अब आपने बोला बचत खाते वाले हो, सेविंग वाले हो, कभी भी पैसे मांग सकते हो, लेकिन उसने तो उसको सामने वाले को दे दिया है, तो क्या करेगा, अगर आपके अकाउंट में जितने हैं उतना तो मिनिमम उसको कहीं ना कहीं से जुगाड़ के रखना पड़ता है, ठीक है। तो बैंकों का कार्य होता है एटीएम की व्यवस्था करना, धन हस्तांतरण करना, ये सब क्या हुआ, बैंकों के कार्य हो गए, ठीक है। तो आपको अगर पूरी चीज़ें इस तरीके से बनाओगे, इस तरीके से आप डायग्राम बना दोगे और पाँच छः कार्य लिख दोगे तो बहुत अच्छे मार्क्स मिलेंगे बच्चे, है ना। इसलिए बार बार बोल रही हूँ अच्छे मार्क्स लिखने पे ध्यान दो, पढ़ना बहुत पढ़ना जरूरी है, लेकिन अच्छे मार्क्स लिखना तो रोज रिटर्न प्रैक्टिस करो बच्चे, ठीक है। चलो आगे आते हैं, साख से क्या आशा है, अपने शब्दों में समझाइए। साख मतलब क्या है भाई, उधारी, हम क्या कर रहे हैं, ऋण लेते हैं, ठीक है।
तो देखेंगे, साख किसी संस्था या व्यक्ति की वह स्थिति है जिसके आधार पर हम बाजार से कोई वस्तु ले सकते हैं या बैंक से ऋण ले सकते हैं, है ना। मतलब जब आप किसी व्यक्ति से कुछ ऋण लेते हैं, किसी संस्था से ऋण लेते हैं, वही क्या कहलाता है, साख कहलाता है, ठीक है। साख हमारी वर्तमान और भविष्य की कई आवश्यकताओं को पूरा करने में सहायता प्रदान करती है। जैसे मुझे कोई नया काम शुरू करना है तो मुझे पैसों की आवश्यकता है, तो मैं क्या करूँगी, किसी बैंक से जाके ऋण लूंगी, तो यही क्या होता है, साख होता है, ठीक है। तो जो ऋण है वो दो तरीकों से मिलता है बच्चे, साख, संस्थागत साख और गैर संस्थागत। जब आप किसी अपने आप पास के बैंक से लेते हो, किसी इंस्टीट्यूशन से लेते हो, तो क्या होगा, वो संस्था, संस्थागत साख। लेकिन वहीं आपने किसी अपने फ्रेंड से ले लिया, कोई गांव के साहूकार से ले लिया, तो वो किस में आता है, गैर संस्थागत साख, ठीक है। चलो देखो, संस्थागत साख क्या है। संस्थागत साख से आशय ऐसी साख सुविधा से है जो सहकारी संस्था, सरकार या बैंक के द्वारा प्रदान की जाती है। इस साख सुविधा के अंतर्गत कम ब्याज पर ऋण प्रदान उपलब्ध कराए जाते हैं, है ना। तो संस्थागत साख इसको बढ़ावा इसलिए दिया जाता है क्योंकि हर किसी को काम करने के अवसर मिले। अब जब भी आपको कोई नया काम शुरू करना है, जैसे आपको कहीं पे क्या करना है, एक दुकान लगाना है ना, आपको चाय की दुकान लगानी है, तो चाय की दुकान लगाने के लिए क्या करेगा, आपको पैसे चाहिए, है ना। तो आप अपने घर से पैसे लोगे या तो क्या करोगे, बैंक से लोन लोगे। तो बैंक से लोन लेना है तो आप बहुत ज़्यादा बैंक से परसेंटेज ज़्यादा होगा। आपने अगर एक लाख रुपए लिए और बैंक बोल रहा है मेरे को पच्चीस प्रतिशत वापस करना है, तो आप तो पच्चीस लाख पच्चीस हज़ार रुपये बैंक को वापस करोगे कि आपने धन काम में नया पैसे में लगाओगे, है ना। तो क्या करती है, इसलिए बैंक क्या करती है, इसमें कम ब्याज दर रखती है, ठीक है। तो ये क्या होती है, संस्थागत साख, जो बैंकों से, सहकारी संस्थाओं से, है ना, या सरकारी संस्थाओं से हम लेते हैं, ठीक है। गैर संस्थागत साख, जिनको संस्थागत साख नहीं मिल पाता, जैसे आपके पास कोई बैंक खाता नहीं है, आपके पास डॉक्यूमेंट नहीं है, या आपके आसपास बैंक नहीं है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, गांव के कोई पंचायत मुखिया हो गया, या कोई ऐसा साहूकार है, या कोई ऐसा प्रतिष्ठित व्यक्ति है जिसके पास बहुत पैसे है, आप उससे उधारी लोगे। तो ऐसी उधारी को क्या कहते हैं हम लोग, गैर संस्थागत साख। संस्थागत साख से वंचित लोग अपने आसपास के सेठ, साहूकार, महाजन, मित्र, रिश्तेदार आदि से जो ऋण प्राप्त करते हैं उसी को क्या कहते हैं, संस्थागत साख, गैर संस्थागत साख। अब समझो साहूकार है भाई, वो तो पैसे दे रहा है, तो वो तो बोलेगा भाई कि भाई मेरे को भरोसा नहीं कि तुम कब वापस करोगे, इसलिए मैं पच्चीस प्रतिशत तक का ब्याज लूँ भाई, है ना। तो आपने अगर हज़ार रुपये भी लिए है तो पच्चीस प्रतिशत मतलब आपको ढाई हज़ार रुपये उसको वापस करना पड़ेगा। तो ये क्या होती है, एक जाल हो जाती है कि आपने पैसे लिए और उसका इतना परसेंटेज भी कर रहे हो कि वो भी आप पूरा नहीं कर पाते, तो इसलिए क्या होता है फिर कई लोग ऋण के जाल में फंस जाते हैं, ठीक है। तो आपको गैर संस्थागत साख और साख ऐसे लिखना है, पहले साख के बारे में बताना है, फिर दोनों का डिफरेंस बता देना ऐसा डब्बा बना के, फिर संस्थागत साख क्या होती है, गैर संस्थागत साख, और उसके छोटे मोटे उदाहरण देने बच्चे, ठीक है। इस तरीके से आंसर लिखोगे तो अच्छे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है। आगे आते हैं, ऋण किसे कहते हैं? ऋण के लिए शर्तें जैसे ब्याज दर, समय, जमानत, गिरवी आदि की आवश्यकता क्यों होती है? या ऋण की सुविधा एक और हमारी आय बढ़ाने में सहायक होती है, वहीं दूसरी ओर कर्ज के जाल में फंसा देती है। ठीक है, आसपास के उदाहरण समझाइए। इसको आप गांव के परिप्रेक्ष्य में जब कृषि व्यवस्था होती है ना, उसके परिप्रेक्ष्य में ही आंसर लिखेंगे। ठीक है, चलो ऋण देख लेते हैं क्या होता है। ऋण वह है जो किसी से मांगा या लिया जाता है। अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति या संसाधनों की व्यवस्था के लिए जो हम राशि किसी के से कुछ समय के लिए उधारी लेते हैं उसे ही क्या कहते हैं, हम ऋण कहते हैं ना। जैसे आपको सौ रुपये के लिए कुछ सौ रुपये का कुछ सामान लेना है, लेकिन आपके पास नहीं था, आपने फ्रेंड से कहा कि आप मुझे पैसे दे दो, मैं आपको एक महीने बाद लौटा दूंगा। तो आपने क्या किया, अपनी आवश्यकता पूर्ति अपने संसाधनों के लिए किसी से कुछ समय के लिए कोई राशि उधारी ली, यही क्या है आपके ऋण। और आपने उसमें कुछ शर्त बताए कि भाई आप मुझे सौ रुपये दे दो, मैं आपको एक महीने बाद दूंगा। तो आपने क्या किया, आपने समय डिफाइन किया। वो बोलेगा मैं ऐसे नहीं दूंगा, मुझे कुछ ब्याज चाहिए, दस प्रतिशत ब्याज चाहिए। तो आप उसने क्या बोला, ब्याज का बताया, ब्याज दर बताया। वो बोल रहा है कि भाई मैं सौ रुपये तो आपको दे दूंगा, लेकिन क्या भरोसा आप अगले महीने मुझे दोगे कि नहीं दोगे। तो आप क्या बोलोगे, ले भाई मेरा ना ये वाला पेन रख ले, या मेरा ये वाला बैग रख ले, जब मेरे पास अगले महीने सौ रुपये आ जाएगा तो मैं आपको सौ रुपये दूंगा और दस रुपये दस प्याज भी दूंगा, तब आप मुझे बैग वापस कर देना। और अगर क्या होगा फिर, अगर आप उसको सौ रुपये वापस नहीं कर पाओगे अगले महीने, तो क्या करेगा वो आपके बैग को बेच देगा। तो यही क्या होती है, ऋण की शर्तें होती है, ठीक है, जिसमें आपको ब्याज दर, समर्थक ऋणधार, आवश्यक कागजात, भुगतान के तरीकों को सम्मिलित रूप से ऋण की शर्तें कहा जाता है, है ना। तो इसमें ब्याज दर होता है, आप क्या चीज़ गिरवी रखने वाले हैं, कितने समय के लिए आप उधारी ले रहे हैं, ये सब चीज़ें जब शामिल होती है तो उसे क्या कहते हैं, हम ऋण की शर्तें कहते हैं। हर ऋण में ब्याज दर निश्चित कर दी जाती है जिसे कर्जदार मूल रकम के साथ अदा करता है। इसके अलावा उधारदाता कोई भी चीज़ गिरवी रखने के लिए मांग कर सकता है, है ना। जैसे मैंने कहा ना, आप क्या करोगे, सौ रुपये लिया तो आप क्या करोगे, उसके बैग अपनी गिरवी रख दोगे, है ना। तो क्या है, क्या क्या चीज़ें आपको चाहिए होती है, ब्याज दर। जैसे आपने हज़ार रुपये अपने फ्रेंड से लिए, है ना, तो क्या आप बोलेगा दस प्रतिशत आपको ब्याज देना है, मतलब अब उसको हज़ार रुपये वापस तो करोगे, दस प्रतिशत मतलब सौ रुपये एक्स्ट्रा दोगे। आपने समय क्या बोला, मैं एक महीने बाद उसको लौटाऊंगा, ठीक है। जमानत कोई पैसा नहीं, आपने गिरवी में क्या रखा, अपना बैग रख दिए। तो इसी प्रकार क्या है, ऋण की चीज़ों में हमें क्या बताना पड़ता है सामने वाले को कि, या सामने वाला हमें ये बताता है कि आपको इस टर्म्स कंडीशन के अकॉर्डिंग हम ऋण देंगे, ब्याज दर कितना होगा, समय कितनी होगी, जमानत आपको क्या रखना पड़ेगा, गिरवी। तो ब्याज दर क्या होता है, जो आपको मूलधन दी जाती है, जैसे आपने को हज़ार रुपये दिए तो उस पर आप कितना प्रतिशत ब्याज लेने वाला है जो ऋणदाता है वो होता है।
समय, कितने समय अंतराल के लिए आपको ब्याज ऋण दिया गया है वो डिफाइन करना होता है। जमानत, आपको कोई चीज़ ऐसी हो सकती है जो आपको जमानत के रूप में उनके पास रखना पड़ता है। सेम चीज़ है गिरवी, अगर आप जैसे बैंक से हम कोई चीज़ ले, लोन लेते हैं, है ना, तो बैंक के पास क्या है, हमारी जो संपत्ति है उसके कागजात रखने पड़ते हैं कि अगर किसी परिस्थिति में हम वो लोन वापस नहीं कर पा रहे तो बैंक क्या करेगी, वो हमारी जो संपत्ति है उसको क्या कर सकती है, अपने पास रख के या उसको बेच के जो हमारी लोन की राशि है उसको ले सकती है। ठीक है, तो यही होता है पूरे ऋण की शर्तें। ठीक है बच्चे, तो आपको इसको ऐसे लिखना है। चलो अब हम अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक की भूमिका पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए या भारतीय रिजर्व बैंक के पांच कार्य लिखने। It means वही है, भारतीय रिजर्व बैंक के कार्य क्या हैं या वो क्या कौन कौन से कार्य ऐसे करती है जिससे क्या होती है, पूरी जो वित्तीय व्यवस्था है वो रेगुलेट रहती है, बैंकों के कार्य रेगुलेट रहती है। ठीक है, चलो भारतीय रिजर्व बैंक देखते हैं। रिजर्व बैंक के कार्य, तो पहला क्या है, मुद्रा का निर्गमन करना। मैंने बोला था ना लाइन से पढ़ते जाना। नए नोट जारी कर व सिक्कों को देश भर में वितरित करना। भाई वो नोट बना तो दी, लेकिन उसको क्या है, हर जगह पूरे देश में सर्कुलेट करने का काम भी कौन करेगी, भारतीय रिजर्व बैंक करेगी। बैंकिंग क्षेत्रों का नियमन अथवा नियंत्रण करना, जितने भी बैंक हैं गवर्नमेंट के अंतर्गत या नॉन गवर्नमेंट, जैसे क्या है एसबीआई क्या है, एक गवर्नमेंट बैंक है, वहीं एक्सिस बैंक क्या है, कोटक महिंद्रा बैंक क्या है, एक प्राइवेट बैंक है। तो इन सभी को नियमित करना, इनके लिए रूल्स बनाना, इनके लिए आ, बताना कि कितने पैसे आप कित उधारी में दे सकते हो, कितने पैसे आपको कहाँ देने हैं, कितने ब्याज पे देना है, है ना, आप अपने ग्राहकों से कैसे व्यवस्था करोगे, किस तरीके खाते खोल सकते हो, इन सब के लिए नियम कौन बनाती है, रिजर्व बैंक। भारत सरकार तथा राज्य सरकारों के बैंक के रूप में कार्य करना, है ना। अब भाई भारत सरकार के लिए क्या है, वो एसबीआई में खाता थोड़ी खुलवाएगी, उसका एक कोई बड़ा बैंक होगा ना, जब केंद्र सरकार है राज्य सरकार, तो केंद्र सरकार राज्य सरकार की जो बैंकिंग सेवाएं हैं या जो संचालित होती है वो किसके द्वारा होती है, आरबीआई के द्वारा। बैंकों के बैंक के रूप में कार्य करना सही है भाई। भाई हम तो को पैसे चाहिए, बैंक के पास चले गए, लेकिन बैंकों को कभी किसी स्थिति में पैसे चाहिए तो वो किसके पास जाएंगे, वो थोड़ी बोलेगा बाजू वाले को एसबीआई वाला कि भाई अपने एसबीआई का जो मैनेजर है वो थोड़ी बोलेगा रिश्तेदार को कि मुझे पैसे दे दे, है ना। तो वो क्या करे, जब बैंकों को पैसों की ज़रूरत होती है, किसी लेन देन के लिए पैसों की ज़रूरत होती है, तो क्या करती है वो आरबीआई के पास जाती है। ठीक है, भारत के केंद्रीय बैंक के रूप में कार्य करना, है ना। मतलब भारत कोई एक केंद्रीय बैंक होगा जो सभी बैंकों को रेगुलेट करेगा भारत सरकार के अंतर्गत रहते हुए, तो ये पूरा कार्य कौन करती है, आरबीआई करती है बच्चे, है ना। तो आपको ये पूरे चीज़ें पॉइंट्स आपको अच्छे से याद करने हैं। ठीक है, अब आगे देखते हैं भारतीय रिजर्व बैंक की भूमिका। ठीक है, तो भारतीय रिजर्व बैंक क्या करती है, जो बैंकिंग व्यवस्था है उसको बनाए रखने में पूरी पूरे बनाए रखने का काम करती है। ठीक है, बनाए रखने के लिए बैंकों पर नियम लागू करती है कि भाई कैसे चलेगा, आपको कितने प्रतिशत पैसे अपने पास रखने पड़ेंगे। अगर बैंकों के पास हज़ार रुपये आए और उसने पूरे हज़ार रुपये क्या कर दिए, लोन में दे दिए। अब ये राम नाम का व्यक्ति आया, अब ये बोल रहे हैं मुझे सौ रुपये दो, मैंने जो अपने सेविंग अकाउंट में किया था, तो ये बैंक कहाँ से ला के देगा। इसलिए बैंक क्या करती है, चार प्रतिशत जो भी जमा राशि है, मतलब सौ का चार प्रतिशत क्या करेगी वो इनके पास बैंक क्या करके उनको रखना पड़ता है, है ना, कि किसी भी परिस्थितियों में जैसे अगर बैंक के पास क्या हो, कोई भी अगर मांगने आए चालू खाते वाले या क्या है बचत खाते वाले, तो उनके पास चार प्रतिशत पूरी राशि ही जमा रखनी पर चाहिए, जिससे क्या है इन लोगों को कभी भी पैसे जो देने की जरूरत पड़े तो परेशानी ना हो। भारतीय रिजर्व बैंक को यह सुनिश्चित करना होता है कि बाजार में रुपए और पैसों की कमी ना हो। इसके लिए वह ज़रूरत के अनुसार सरकार को नोट छापने, सिक्के बनवाने की मांग करती है। साथ ही सरकार को यह भी सुनिश्चित करना होता है कि बाजार में नकली नोट ना चले, इसलिए वह सख्त निगरानी भी रखनी पड़ती है। भारतीय रिजर्व बैंक बैंकों के द्वारा दिए जाने वाले ऋण पर लेन देन पर भी क्या करती है, नियम बनाती है, है ना। तो क्या करती है भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ये भी देखती है कि कहीं अब अब पूरे पैसे ऐसा तो नहीं कि नोट में बाजार में नोट खत्म हो गए हैं या सिक्के ही पूरे खत्म हो गए, तो क्या करेगी वो फिर से सरकार को बोलती है कि आपको नोट छपवाने पड़ेंगे। नोट छपवाने पड़ेंगे मतलब क्या करेगी फिर सरकार आरबीआई को कुछ सोना उतने उतना उतना सोना रखेगी, उसको बॉन्ड पेपर जारी करेगी, फिर आरबीआई क्या है उतने नोट छाप के देगी, फिर नोट छाप के देगी तो फिर आरबीआई का काम क्या क्या होगा, हर बैंकों के पास उतने उतने पैसे जमा करना। जब उतने पैसे वो दे देगी फिर बैंकों के द्वारा क्या होगा, वो पूरे हमारे बाजार में आएगा। तो ये पूरा काम का काम का, काम किसका है भाई, आरबीआई का, ठीक है। दूसरा क्या है, बैंक क्या करते हैं, ऋण लेते हैं, ऋण देते हैं, है ना, सॉरी। तो भाई कोई वो बोल रहा है कि जैसे मेरा पड़ोसी है भाई, मेरा फ्रेंड है, मैं उसको पाँच प्रतिशत पे दूंगा, अच्छा ये है कोई ऐसी आया बेटा मैं इसको दस प्रतिशत पे दूंगा, ये व्यापारी इसको बीस प्रतिशत पे दूंगा। तो अगर बैंक अपने से ब्याज दर निर्धारित करे तो क्या होगा, किसी को सबके साथ समानता नहीं रह पाएगी। इसलिए जो आरबीआई है वो क्या करती है, गाइडलाइन फॉलो, गाइडलाइन निकालती है कि सभी बैंकों को इतने प्रतिशत पे ही क्या है अपने जो ग्राहक है उसको ऋण देना है, है ना। तो ये सब रेगुलेशन का काम कौन करती है, आरबीआई करती है बच्चे, ठीक है। जैसे किसी ने अपने ऋण के लिए क्या किया है, आप को अपनी संपत्ति के लिए को क्या कर रखा है, आरबीआई बैंक के पास क्या रखा है, आ, गिरवी रखा है। तो ऐसा नहीं हो सकता है कि बैंक बोले अच्छा चलो इसका दाम अच्छा है मैं इसको बेच देता हूँ, नहीं, क्या है उस एज उसने सिक्योरिटी आपके पास रखा है कि अगर मैं लोन वापस नहीं कर पाता हूँ तब आप मेरे संपत्ति को बेच सकते हो। उससे पहले क्या है, जो बैंक है उसकी संपत्ति को नहीं बेच सकती है ना। तो इसलिए वो जो संपत्ति रखी है उसको वो क्या अपने लाभ के लिए क्रय विक्रय नहीं कर सकती है। लोगों को बैंकिंग व्यवस्था पर विश्वास बना रहे इसलिए वो क्या करती है, समय समय पर नियम लागू करती है, कुछ रूल्स रेगुलेशन बनाती है ताकि सभी जो बैंकिंग व्यवस्था पे है जुड़े रह सके और सबको क्या है जो संस्थागत साख है वो मिल सके, ठीक है। बैंकों पर दबाव बनाया जाता है कि वे इन क्षेत्रों के लिए ऋण दे। वर्तमान में रिजर्व बैंक के द्वारा कृषि, शिक्षा, आवास, छोटे उद्योग, निर्यात आदि के क्षेत्रों के लिए चालीस प्रतिशत ऋण देने के लिए बात कही है, है ना। तो बैंक क्या है, ऐसा नहीं कर सकते कि पूरे पूरे जो ऋण के पैसे हैं वो सिर्फ किसी उद्योगपति को दे दे या बड़े बड़े बिल्डिंग को बनाने को दे दे। भाई हमें शिक्षा के लिए बस जैसे हमें अच्छी शिक्षा चाहिए, उच्च शिक्षा के लिए क्या कि लोन की ज़रूरत पड़ती है। कभी कभी होते हैं हमारे पेरेंट्स पैसा नहीं दे पाते तो हमें शिक्षा करना है, शिक्षा चाहिए तो उसके लिए क्या करती है, बैंक लोन देती है। हमें घर बनाने हैं, छोटे उद्योग वाले हैं, इनको भी तो ऋण की ज़रूरत पड़ती है। तो बैंक ये निश्चित करती है <coughs> कि इसका जो आपके पास पैसे जमा है उसका 40% जो भाग है वो आप इन लोगों को दोगे। तो ये पूरा क्या है, आरबीआई का भूमिका है, ये आरबीआई के कार्य है ना। और अगर बैंक आरबीआई नहीं होगी तो बैंक क्या करेंगे, किसी भी तरीके से काम करेंगे, किसी को भी बेमन बे, बेतरीके से क्या करेंगे, ब्याज दे देंगे। <coughs> तो ये सब रेगुलेशन का काम क्या करती है, आरबीआई करती है। ठीक है बच्चे, तो इस चैप्टर में इतना ही पढ़ना था। आरबीआई के कार्य, बैंक के कार्य, साख क्या होता है, ऋण की शर्तें और मुद्रा का प्रचलन क्या है, प्राचीन समय में क्या था और आधुनिक समय में। इससे ज़्यादा इस चैप्टर में कुछ भी नहीं पढ़ना है ना। आप इसको पढ़ो, अच्छे से आंसर लिखो, बुक से जी आंसर हाईलाइट कर लो, जितना चीज़ें मैंने बताया है। अगर नोट्स चाहिए तो कॉल करके आप नोट्स के लिए पूछ लो, है ना, या नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको नोट्स मिल सकते हैं। ठीक है, तो जो भी चीज़ें आपको चाहिए अपने पेपर के लिए आप अच्छे से नोट्स बना के रख लो बच्चे, है ना। और अपने एग्जाम सीरीज की तैयारी अच्छे से करते रहो, अपने एग्जाम के लिए बेस्ट ऑफ लक और अपनी तैयारी में अच्छे से लगे रहो।